Hello everyone, welcome to Adda247 School में राजेंद्र सांखला। बच्चों, इस सेशन में हम कक्षा 11 की पुस्तक वितान भाग एक के अध्याय संख्या दो, जिनके लेखक का नाम है अनुपम मिश्र। और अनुपम मिश्र जी ने एक पुस्तक, एक रचना लिखी है जिसका नाम है राजस्थान की रजत बूंदे। वैसे तो अनुपम मिश्र जी ने पर्यावरण संबंधी 20 से अधिक पुस्तकें लिखी हैं, लेकिन चर्चित, सर्वाधिक चर्चित रही है उनमें से एक तालाब है, दूसरा राजस्थान की रजत बूंदें, जो हम इस सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों ध्यान से समझना, इसमें हम राजस्थान की भाषा अर्थात बोली के साथ साथ हम लोग कुछ ऐसी बातें समझेंगे जो हमें समझ में नहीं आता है, क्योंकि दूसरे राज्य के बच्चे होते हैं तो कुआ तो समझ लेते हैं, कुई को, फिर बहुत सारे ऐसे ऐसे हैं जैसे कि डोली गिलो हो गया है, हिंडोला हो गया है, उखड़ू हो गया है, बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनके बारे में हमें समझेंगे तो इंटरेस्ट भी लगेगा, प्लस में हमें याद भी करना है। क्यों? क्योंकि याद कर लेंगे तो हमारे एग्जाम में काम आएगा। और दूसरा सबसे अच्छी बात क्या है, राजस्थान के बारे में थोड़ा सा हमें जानकारी प्राप्त हो, क्योंकि यहाँ हम राजस्थान के तीन जिले जैसलमेर, बाड़मेर और चूरू जिले के बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा करेंगे, जो उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छा समझ में आएगा। तो बच्चों ध्यान से समझना है, क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट सेशन में हम लोग राजस्थान रजत बूंदे संबंधी जितने भी अभ्यास प्रश्न उनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो बच्चों इस सेशन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, इस सेशन में हम अनुपम मिश्र जी द्वारा रचित रचना जिसका नाम है राजस्थान की रजत बूंदें। रजत का अर्थ यहाँ हम पानी रखेंगे, ध्यान रखना। वैसे मैं बता चुका हूँ पानी और जल में डिफरेंस होता है। पानी जल का एक रूप होता है, जैसे कि हम लोग पानी केवल पीने के काम में आता है। और दूसरी सबसे बड़ी बात, जो जल होता है जहाँ पर हम लोग देखते हैं वह जल है, नाले में देख लो या किसी समुद्र में या किसी नदी में देख लो, लेकिन पानी केवल पीने के काम में आता है। ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने बच्चों अनुपम मिश्र जी का जीवन परिचय के साथ साथ राजस्थान रजत बूंदे का सारांश हम लोगों ने पढ़ लिया था। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे, राजस्थान रजत बूंदों संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनको हम लोग हल करेंगे। अब हल करने से पहले हमें ये अच्छे समझना है, जो इस सेशन में हम लोग पढ़ रहे हैं, मूल पाठ को, मूल रचना, मूल पुस्तक को जो हम पढ़ रहे हैं, जो अनुपम मिश्र जी द्वारा लिखी हुई है, इसको हमें ध्यान से समझना है। तब भी हमें नेक्स्ट वीडियो में जो हम लोग अभ्यास प्रश्नों के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, एक एक प्रश्न को हल हम आसानी से कर सकते हैं। देख लो, इस तस्वीर से हमें पता चल रहा है एक कुई है, उसके बाद मंडेरी है, इसके पास एक पेड़ खड़ा हुआ है। इसका मतलब पूरा राजस्थानी कला और संस्कृत कला पूरा राजस्थान का चित्र छपा हुआ है। इस चीज को देखकर प्रत्येक इंसान कह सकता है कि हाँ, ये सौ प्रतिशत राजस्थान की बातें हो रही है। अब यहाँ इन्होंने राजस्थान रजत बूंदे संबंधित पानी की समस्या को अभिव्यक्त किया है, कलात्मक अभिव्यक्ति दी है। इन्होंने कहा है कि एक राज्य विशेष की समस्या नहीं है, भारत में पूरे राज्यों की समस्या एक ही है, कलात्मक पानी की एक पानी की समस्या है जो हमें उसका समाधान हम लोगों को करना है। और यह सब हमें कहाँ पढ़ने को मिलेगा बच्चों? हमारी पुस्तक का नाम है वितान भाग एक। तो ध्यान रखना बच्चों, कक्षा ग्यारह है, पुस्तक का नाम वितान भाग एक है, अध्याय संख्या दो है, जिनके लेखक का नाम क्या है? अनुपम मिश्र। यदि आप लोगों को समझ में आ गया हो तो बताइए जल्दी से, आपसे पूछ लिया जाए कि वितान भाग एक पुस्तक में राजस्थान रजत बूंदे नामक रचना के रचयिता या लेखक कौन है? तो बताइए जल्दी से कौन है बच्चों? तो कौन है? अनुपम मिश्र जी हैं। कौन है? अनुपम मिश्र जी। जो बच्चों इस सेशन में हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, अनुपम मिश्र जी द्वारा रचित राजस्थान रजत बूंदें जो रचना लिखी है। वैसे तो इन्होंने कहा है कि आ, कहा गया है जीवन परिचय मैंने बता दिया, बीस से अधिक पर्यावरण संबंधी मुद्दों पर इन्होंने बीस से अधिक पुस्तकें लिखी है, जिसमें से एक तो ये रचना राजस्थान रजत बूंदें और दूसरा तालाब बहुत ही चर्चित रहा है पाठकों के सामने। तो मूल पाठ हम लोग पढ़ लेते हैं। पसीने में तरबतर चेलवानजी कुई के भीतर काम कर रहे हैं, यानी काम कर रहे हैं। अब जो व्यक्ति काम करता है, तो मैंने जीवन परिचय में पढ़ाया था, एक शब्द आया था शब्दार्थ के समय कि आंच प्रथा। आंच प्रथा क्या होता है? कुई खोदने वाले जितने व्यक्ति होते हैं उनको वर्ष भर सम्मानित करने की जो प्रथा है उसे क्या कहा जाता है? आंच प्रथा कहा जा, प्रथा कहा जाता है। तो पसीने से तरबतर यानी पसीना आ रहा है बहुत ज़्यादा, यानी कहते हैं ना कि क्षेत्र ऐसे हैं जैसलमेर, बाड़मेर, चूरू, जहाँ गर्मी अत्यधिक पड़ती है, तो कुई खोदने कोई सकड़ी भी होती है वैसे, तो उसके उसके अंदर जब काम करते हैं तो पसीने आते ही हैं, तब मतलब पता नहीं चलता। पसीने जब शुरुआत होती है तो पसीने ऐसे जैसे ऐसे कहते हैं ना, नहाने के बाद में इतना पानी नहीं रहता शरीर के बदन पर, तन के ऊपर, तो इतना पसीना बह रहा है, तो पसीने से तरबतर बहुत अत्यधिक पसीना आ रहा है। कहाँ पर? चेलवांजी कुई के भीतर काम कर रहे हैं, यानी कि उसके अंदर जो व्यक्ति काम कर रहे हैं। कोई तीस पैंतीस हाथ गहरी खुदाई हो चुकी है, यानी कि इतना ही कुई को खोदा भी जाता है। लोग कितनी खुदाई हो चुकी है? तीस पैंतीस हाथ, यानी कि एक, एक हाथ को गांव में डेढ़ फुट के नाम से डेढ़ फुट जाना जाता है। तो डेढ़ फुट तीस पैंतीस यानी तीस का पंद्रह और जोड़ तो पैंतालीस फुट यानी कुई खुद चुकी है। यानी पैंतीस की बात करें तो सत्रह जोड़ दीजिएगा उसमें, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग बात कर सकते हैं। अब भीतर गर्मी बढ़ती ही जाएगी और नीचे जैसे ही कुई को खोदते जाएंगे तो कुई में अंदर गर्मी बढ़ती ही जाएगी, पसीने और भी ज़्यादा आएंगे। कुई का व्यास घेरा बहुत ही सकरा है। कुई का जो व्यास है, व्यास यानी ये जो कुई खोद रहे हैं तो यह व्यास है जो है, इसकी आधी त्रिज्या होती है, आप लोग मैथ में पढ़ा होगा, तो यह व्यास है, नीचे जैसे खोदते जाएंगे तो यह गहरा कुछ ज़्यादा ही सकड़ा होता हुआ चला जाएगा। उखरू, उखरू क्या होता है? उखड़ू, पंजे के बल घुटने मोड़कर बैठना। उखरू बैठे चेलवांजी की पीठ और छाती से एक एक हाथ की दूरी पर मिट्टी है। कहने का तात्पर्य क्या है कि चेलवांजी की पीठ और छाती से एक एक हाथ की दूरी पर क्या है? मिट्टी है। वो उखरू उखड़ू बैठे हुए हैं।
इतनी सकरी जगह में खोदने का काम कुल्हाड़ी या फावड़े से नहीं हो सकता, यानी कोई है ना कुल्हाड़े फावड़े से नहीं कूदती है, कूदती किससे है? बसोली से। किससे कूदती है? बसोली से कोई खोदी जाती है। जैसे कि छोटा आगे से पहना होता है, इतना पकड़ने का एक हत्था होता है, उस प्रकार से खोदी जाती है। तो खुदाई यहाँ बसोली से की जाती है, यानी कि कुल्हाड़ी या फावड़े से नहीं खोदी जाती, कोई किससे खोदी जाती है? बसोली से। बसोली छोटी डंडी का छोटे फावड़े जैसा औजार होता है। और बसोली क्या होता है अभी? छोटी डंडी होती है और छोटे फावड़े जैसा औजार होता है। फावड़ा होता है ना, जैसे कि मैंने बताया ना, इस प्रकार से, यानी कि बना के दिखा देता हूँ, जैसे कि इस प्रकार से होता है, आगे का इस प्रकार से होता है, इसमें एक छोटी सी डंडी होती है इस प्रकार से, और यह मुड़ा हुआ होता है थोड़ा सा इस प्रकार से, ऐसे ऐसे मुड़ा हुआ होता है, ऐसे इस प्रकार से, ठीक है। तो ये होता है एक बसोली जिससे कुई खोदी जाती है। कुई कुएं का ही स्त्रीलिंग रूप माना जाता है, यानी माना क्या जाता है, है ही। नुकीला फल लोहे का और अत्था लकड़ी का, यानी कि यह तो लोहे का होता है, ठीक है, और अत्ता होता है वो लकड़ी। सीधी सी बात है, जैसे फावड़ा होता है वैसा ही वो होता है, यानी कि आगे का हिस्सा जो लोहे का होता है और, और अथवा अत्था होता है वो किसका होता है? लकड़ी का होता है। कुएं की गहराई में चल रहे मेहनती काम पर वहाँ की गर्मी का असर पड़ेगा, यानी कुएं की गहराई में चल रहे मेहनती काम पर वहाँ की गर्मी का क्या पड़ेगा? असर भी पड़ेगा। गर्मी कम करने के लिए ऊपर जमीन पर खड़े लोग बीच बीच में मुट्ठी भर रेत बहुत जार के साथ नीचे फेंकते हैं, यानी कि बहुत एक नीचे फेंकते हैं एक कपड़ा या एक बाल्टी डोल फेंकते हैं जिसमें उस मिट्टी को भरी जाती है। इससे ऊपर की ताज़ी हवा नीचे फिकाती है और गहराई में जमा दम गोटू गर्म हवा ऊपर लौटती है। यानी कि मिट्टी खोदेंगे तो मिट्टी से तो क्या होगा कि वो जो कहते हैं ना कि मिट्टी आएगी तो गर्मी भी तो बाहर आएगी, और ऊपर की जो हवा फेंकते हैं तो ऊपर से जो ठंडी हवा वो भी आएगी। इतने ऊपर से फेंकी जा रही रेत के कण नीचे काम कर रहे चेलवान जी के सिर पर लग सकते हैं, इसलिए वे अपने सिर पर कांसे या पीतल या अन्य किसी धातु का एक बर्तन टॉप कहा जाता है, टॉप की तरह पहने हुए हैं, यानी कि पीतल या कांसे का, यानी कि इतने ऊपर से चेलवान जी ऊपर से कुछ घेरा भी जाएगा, यानी कि बाल्टी या डोल या कोई कपड़ा घेरा जाता है तो नीचे चेलवान जो काम कर रहे हैं उसके ऊपर लगेगा, सर के ऊपर बहुत तेज लगती है। यानी कहते हैं ना कि बस से जाते समय इस प्रकार हाथ कर दो सामने आएगा तो बहुत तेज टिकेगा, क्योंकि उसकी स्पीड के अनुसार टिकता है ना। वही स्पीड मान लो जैसे आप लोग खींच के थप्पड़ मारते हो किसी को तो वही स्पीड कितनी होगी, जैसे गेम बॉलर गेंद फेंकता है तो कहते हैं ना 140 किलोमीटर रफ्तार से गेंद आ रही है, तो वही बात यहाँ है। ऊपर से कोई पत्थर गिरेंगे कोई के अंदर तो पत्थर की स्पीड बढ़ती जाएगी उसी इस हिसाब से जिस प्रकार से हम लोग गेंद को फेंकते हैं या थप्पड़ किसी को मारते हैं। तो वो अपने सर पर को बचाने के लिए पीतल या कांसे की कोई टोप पहन लेते हैं जिससे लगती नहीं है। नीचे थोड़ी खुदाई हो जाने के बाद चैनवान जी के पंजों के आसपास मलबा जमा हो जाता है। सीधी सी बात है तो खोदेंगे तो मलबा जमा होगा। ऊपर रस्से से एक छोटा सा डोल या बाल्टी उतारी जाती है जिसमें मिट्टी को भरा जाता है, जी उस मिट्टी उसमें भर दी जाती है किसमें, डोल या बाल्टी में। पूरी सावधानी के साथ ऊपर खींचते समय भी बाल्टी में कुछ रेत, कंकड़, पत्थर नीचे से गिर सकते हैं।
टोप इनसे भी चेलवांजी का सिर बचाएगा, यानी कि जब नीचे ऊपर से नीचे से बाल्टी खींचेंगे इस प्रकार से तो क्या होता है कि फिर भी कुछ गिर सकता है, जिससे भी। और टॉप जो पहना हुआ है कांसे और पित्तल का जो कांसा पहना हुआ है, टॉप पहना हुआ है, उससे वह उसको बचाए कुछ भी गिर सकता है। तो आपको दिख रहा है ये व्यक्ति ये टॉप ये टॉप पहना हुआ है, कांसे का पीतल का, ये व्यक्ति काम कर रहा है। अब ये देखो रस्सी की सहायता से आ रहा है, नहीं रस्सी आ रही है, ये इसमें मिट्टी, ये बाल्टी है, इसमें मिट्टी भर रहा है ये इंसान, ये खोद रहा है इस प्रकार से, दिख गया। तो चेलवांजी यानी चेजारो, चेजारो यानी कोई खुदाई और एक विशेष तरह की चिनाई करने वाले दक्षतम लोग, यानी चेलवांजी यानी क्या, चेजारो, जो व्यक्ति कोई खोदने का कार्य करते हैं उनको कहा जाता है। यह काम चेजा कहलाता है। यह काम जो कहलाता है चेजा, यानी व्यक्ति को तो क्या कहा जाता है, चेलवांजी या चेजारो, और वह जो काम होता है, जो काम करते हैं उसे क्या कहा जाता है, चेजा कहा जाता है। चेजा कारीगर कहते हैं ना, वैसे चेजा कारीगर। चेजारो जिस कुई को बना रहे हैं वह भी कोई साधारण ढांचा नहीं है। चेजारो जिस कुई को बना रहे हैं वह भी कोई साधारण सिंपल कार्य, सरल कार्य नहीं है। कोई यानी बहुत ही छोटा सा कुआं, यानी कोई का स्त्रीलिंग छोटा सा एक क्या होता है, कोई होता है, वह स्त्रीलिंग रूप होता है कुआं का। कुआं पुल्लिंग है और कोई स्त्रीलिंग, मैं बता चुका हूं बार बार। यह छोटी भी केवल व्यास में ही है, यानी कि बिल्कुल नीचे छोटी है, बिल्कुल व्यास इसका बिल्कुल सकड़ा होता हुआ चला जाता है नीचे। गहराई तो इस कुएं की कहीं से कम नहीं। राजस्थान में अलग अलग स्थानों पर एक विशेष कारण से कुइयों की गहराई कुछ कम ज़्यादा होती है। राजस्थान में अलग अलग स्थान पर अलग अलग अपने हिसाब से बना लेते हैं शहर के अनुसार। कुई एक और अर्थ में कुएं से बिल्कुल अलग, कुएं से बिल्कुल अलग है लेकिन कुई एक है। कुआं भूजल को पाने के लिए बनता है, पर कोई भूजल से ठीक वैसी नहीं जुड़ती जैसे कुआं जुड़ता है। मतलब क्या है, कुआं भूजल को पाने के लिए यानी भूमि के जो जल है उसको पाने के लिए बनाया जाता है, पर कोई भूजल से ठीक वैसे नहीं जुड़ती जैसे कुआं जुड़ता है। जैसे कुआं जुड़ जाता है जल से, भूमि के जल से, वैसे कोई नहीं जुड़ती है। अब देखो प्रकृति की उदारता पर खड़ी कोई, यानी कि ये कोई खड़ी हुई है, ऊपर ये लकड़ी का बना दिया जाता है, ठीक है। इसके ऊपर वैसे भी कुछ एक और जिसे चरखी का वो बांध दिया जाता है, जैसे रस्सी है ऐसे वो पानी खींचते हैं इसके अंदर से ऐसे, ठीक है। तो कोई वर्षा के जल को बड़े विचित्र ढंग से समेटती है, तब भी जब वर्षा ही नहीं होती, यानी कोई में न तो सतह पर बहने वाला पानी है और न भूजल है। यह तो नेति नेति जैसा कुछ पेचीदा मामला है। मरुभूमि में रेत का विस्तार और गहराई अथा, गहराई अथा यानी बहुत ही ज़्यादा गहराई है, पेचीदा यानी कठिन मामला, नेति ने धीरे धीरे।
यहाँ वर्षा अधिक मात्रा में भी हो तो उसे भूमि में समा जाने में देर नहीं लगती, पर कहीं कहीं मरुभूमि में रेत की सतह के नीचे प्राय 10-15 हाथ से 50-60 हाथ के नीचे खड़िया पत्थर को एक पट्टी चलती है। कहने का तात्पर्य है, पर कहीं कहीं मरुभूमि में रेत की सतह के नीचे प्राय 10-15 हाथ से लेकर के 50-60 हाथ के नीचे खड़िया पत्थर को एक पट्टी चलती है, यानी खड़िया पत्थर क्या चलती है, एक पट्टी सी चलती रहती है। यह पट्टी जहां भी है काफ़ी लंबी चौड़ी है, पर रेत के नीचे दबी रहने के कारण ऊपर से दिखती नहीं है। नीचे जैसे खड़िया पट्टी है ना, उसके ऊपर रेत होती है, जिसके कारण लोगों को ऊपर से दिखाई दिखाई वह नहीं देती है। ऐसे क्षेत्रों में बड़े कुएं खोदते समय मिट्टी में हो रहे परिवर्तन से खड़िया पट्टी का पता चल जाता है। बड़े कुओं में पानी तो डेढ़ सौ दो सौ हाथ पर निकल ही आता है, पर प्राय खारा होता है। यानी कि बड़े कुओं में डेढ़ डेढ़ दो सौ यानी कि डेढ़ सौ या दो सौ के मध्य में पानी निकल आता है, लेकिन वह प्राय कैसा पानी होता है, खारा पानी होता है समुद्र की तरह, इसलिए पीने के काम में नहीं आता है। बस तब इन क्षेत्रों में कुइयाँ बनाई जाती है। तब इन क्षेत्रों में क्या बनाई जाती है, छोटी छोटी कुइयाँ बनाई जाती है। पट्टी खोजने में पीढ़ियों का अनुभव भी काम में आता है, और पट्टी जो खड़िया पट्टी होती है उसको खोजने में पीढ़ियों का अनुभव यानी बड़े बुढ़ों का अनुभव भी इसमें क्या आता है, काम में आता है। बरसात का पानी किसी क्षेत्र में एकदम बैठे नहीं तो पता चल जाता कि रेत के नीचे ऐसी पट्टी चल रही है। यह पट्टी वर्षा के जल को गहरे खारे भूजल तक जाकर मिलने से रोकती है। ऐसी यानी कि जो खड़िया पट्टी है यानी किसको रोकती है, जो भूजल का जो ऊपर का पानी है वह जो खारा जल है उसमें जाने से क्या करती है, वह रोकती है। ऐसी स्थिति में प्रकृति की उदारता पर खड़ी कुई उस बड़े क्षेत्र में वर्षा पानी भूमि की रेतीली सतह और नीचे चल रही पथरीली पट्टी के बीच अटक कर नमी की तरह फैल जाता है। कहने का तात्पर्य क्या है कि ऐसी स्थिति में प्रकृति की उदारता पर खड़ी कुई उस बड़े क्षेत्र में वर्षा पानी भूमि की रेतीली सतह और नीचे चल रही पथरीली पट्टी के बीच अटक कर नमी की तरह फैल जाता है वह पानी। तेज पड़ने वाली गर्मी में इस नमी की भाप बनकर उड़ जाने की आशंका उठ सकती है, पर ऐसे क्षेत्रों में प्रकृति की एक और अनोखी उदारता काम करती है। रेत के कण बहुत ही बारीक होते हैं, वे अनंतर मिलने वाली पट्टी के कणों की तरह एक दूसरे से चिपके रहते नहीं हैं। यानी कि रेत के कण बहुत बारीक होते हैं, वे अनंतर मिलने वाली मिट्टी के कणों की तरह एक दूसरे चिपके नहीं रहते हैं। रेत के कण बहुत ही बारीक होते हैं, जो जहाँ और अन्य क्षेत्रों में जो मिट्टी मिलती है वो एक दूसरे कण से एक दूसरे चिपके हुए होते हैं, लेकिन यह नहीं चिपके होते। जहाँ लगाव है वहाँ अलगाव भी होता है। लगाव यानी जुड़ाव और अलगाव यानी अलग अलग होना।
जिस मिट्टी के कण परस्पर चिपकते हैं वे अपनी जगह भी छोड़ते हैं और इसलिए वहाँ कुछ स्थान खाली छूट जाते हैं। यानी जिस मिट्टी के कण परस्पर चिपके रहते हैं वे अपनी जगह भी छोड़ते हैं और इसलिए वहाँ कुछ स्थान खाली छूट जाता है। जैसे दोमट या काली मिट्टी के क्षेत्र में गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार आदि में वर्षा होने के बाद धूप निकलने पर मिट्टी के कण चिपकने लगते हैं और धरती में खेत और आंगन में दरारें पड़ जाती हैं। यानी कि दोमट और काली मिट्टी कहाँ कहाँ पाई जाती है? गुजरात में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में और बिहार में, ध्यान रखना। और महाराष्ट्र में अनुपम मिश्र जी का जन्म होता है 1948, याद है क्या? 1948 में वर्धा में, महाराष्ट्र में इनका क्या होता है? जन्म होता है। तो इन्होंने दोमट काली मिट्टी कहाँ कहाँ बताई? गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार आदि में वर्षा बंद होने के बाद धूप निकलने पर मिट्टी के कण चिपकने आपस में लग जाते हैं और धरती में खेत और आंगन में दरारें क्या हो जाती हैं? दरारें पड़ जाती हैं। धरती की चित नमी दरारों से गर्मी पड़ते ही वाष्प बनकर वापस वातावरण में लौटने लगती है, पर यहाँ बिखरे रहने में ही संगठन है। मरुभूमि में रेत के कण समान रूप से बिखरे रहते हैं। यहाँ परस्पर लगाव नहीं है, इसलिए अलगाव भी नहीं होते। यानी परस्पर जब मिट्टी जुड़ी हुई नहीं होती तो अलग होने का तो कोई मतलब ही नहीं होता, सवाल ही नहीं उठता। पानी गिरने पर कण थोड़े भारी हो जाते हैं पर अपनी जगह नहीं छोड़ते। यानी पानी गिरने पर कण थोड़े भारी हो जाते हैं पर अपनी जगह को बिल्कुल भी नहीं छोड़ते हैं। इसलिए मरुभूमि में धरती पर दरारें नहीं पड़ती। इसलिए मरुभूमि में यानी जैसलमेर, बाड़मेर जैसे शहरों में धरती पर दरारें नहीं पड़ती हैं। भीतर समाया वर्षा का जल भीतर ही बना रहता है। एक तरफ थोड़ी नीचे जल रही, चल रही पट्टी इसके रखवाली करती है तो दूसरी तरफ ऊपर रेत के असंख्य कणों का कड़ा पहरा बैठा रहता है। यानी कि एक तरफ थोड़ी नीचे चल रही पट्टी होती है ना, खड़िया पट्टी, रखवाली करती है, तो दूसरी तरफ ऊपर रेत के असंख्य कणों का कड़ा पहरा, यानी कि बताया गया है ना, ऊपर से जब व्यक्ति कुई में देखता है तो नीचे जो खड़िया पट्टी होती है उसके ऊपर जो मिट्टी होने के कारण खड़िया पट्टियाँ दिखाई दिखाई नहीं देती। वह क्या करती है, वर्षा का जो जल आता है, वह जो भूजल होता है, वह नीचे जो खारा पानी है उससे नहीं मिले वो पानी जा करके, इसलिए वह खड़िया पट्टी उसको सुरक्षा प्रदान करती है। देख लो, खारे पानी के सागर में अमृत जैसा मीठा पानी, खारे पानी के सागर में अमृत जैसा मीठा पानी, ये कोई बनी हुई है, दिख रहा है शहर। इस हिस्से में बरसी बूंद बूंद रेत में समाकर नमी में बदल जाती है। अब यहाँ कोई बन जाए तो उसका पेट, उसकी खाली जगह चारों तरफ रेत में समाई नमी को फिर से बूंदों में बदलती है। यानी कि यहाँ अब यहाँ कोई बन जाए तो उसका पेट, उसकी खाली जगह चारों तरफ रेत में समाई नमी को फिर से बूंदों में बदलती है।
बूंद बूंद रिश्ती है और कुएं में पानी जमा होने लगता है। खारे पानी के सागर में अमृत जैसा मीठा पानी होता है, यानी कि बूंद बूंद रिश्ती है तो कुएं में पानी जमा होने लगता है, तो खारे पानी के सागर में अमृत जैसा मीठा पानी जमा हो जाता है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना आप लोग? देखो बच्चों, समझना है आप लोगों को, फिर हमें अभ्यास प्रश्नों करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब देख लो, ठीक है, कोई है ये सागर, मतलब कहने का तात्पर्य क्या है कि कोई बहुत ही ज़्यादा काम में आती है। इस अमृत को पाने के लिए मरुभूमि के समाज में खूब मंथन किया, अपने अनुभवों को व्यवहार में उतारने खारे पानी के सागर सागर में पूरा एक शास्त्र विकसित किया है। कहने का तात्पर्य, इस अमृत को पाने को, इस मीठे पानी को पाने के लिए मरुभूमि, जैसलमेर, बाड़मेर, चूरू जैसे क्षेत्र में समाज में समाज ने खूब मंथन किया, खूब विचार किया किस प्रकार से हमें मीठा पानी बचाना है। अपने अनुभवों को व्यवहार में उतारने खारे पानी के सागर में पूरा एक शास्त्र विकसित कर दिया है। यानी जो ये सागर दिखाई दे रहा है, कोई बना करके जो वर्षा का जल होता है उस पर किस प्रकार संचित किया जाता है, किस प्रकार रोक करके उसे बचाया जा सकता है। इस शास्त्र ने समाज के लिए उपलब्ध पानी को तीन रूपों में बांटा, यानी कि इस शास्त्र ने जो लोगों ने मंथन किया है उसको कितने रूपों में बांट दिया? तीन रूपों में बांट दिया। पहला रूप पालर पानी होता है। पहला रूप को क्या कहा जाता है? पालर पानी, यानी सीधे बरसात से मिलने वाला पानी। यानी पालर पानी क्या होता है? सीधे बरसात से मिलने वाले पानी को क्या कहा जाता है? पालर पानी कहा जाता है। मोस्ट ध्यान रखना। यह धरातल पर बहता है और इसे नदी, तालाब आदि में रोका जाता है। यानी कि जो सीधे बरसात आती है उस पानी को पालर पानी कहते हैं। जो पालर पानी आता है वह धरातल बहता हुआ नदी, तालाब में आदि में आदि में क्या कर दिया है, उसको रोक दिया जाता है। यहाँ आदि शब्द में बहुत कुछ छिपा है और यहाँ आदि जो शब्द लिखा है इसमें बहुत कुछ है। यानी कि जैसे बावड़ियाँ होती हैं, लोग आ, कि जिस प्रकार से कहते हैं ना कि नीचे कोई खड्डा खोद करके उसमें पन्नी बिछा करके अंदर फिर पानी को रोका जाता है, पूरे घर का पानी उसी में चला जाता है। पानी बरसात का जो छतों में पानी आता है नाले के द्वारा, मोरे होते हैं ना, छोटे छोटे पाइप होते हैं उसकी सहायता से, तो बहुत कुछ होता है। उसका पूरा विवरण आगे कहीं और मिलेगा। और पानी का दूसरा रूप होता है पाताल पानी कहलाता है। पहला तो पालर पानी, दूसरा देखो पहला पालर पानी होता है, तीसरा पाताल पानी। पालर पानी क्या होता है? बरसात से सीधा मिलने वाला पानी, जिसे नदी से, नदी में या तालाब में रोका जाता है। बहुत कुछ होता है, जैसे कि बावड़ियाँ मैंने बताई ना अभी, कोई खाई खोद करके रोक लिया जाता है। और दूसरा रूप कैसा है? पाताल पानी होता है। पालर पालर और पाताल याद है, इजी कर लोगे आप लोग। यह वही भूजल है जो कुओं में से निकाला जाता है, और यही जो पाताल पानी है वही वही जल है जो कुओं से निकाला, बड़े बड़े गहरे कुएं बनाए जाते हैं उससे निकाला जाता है। पालर पानी और पाताल पानी के बीच पानी का तीसरा रूप है जिसे रेजानी पानी कहा जाता है। यानी कि पा, पालर, पाताल और तीसरा हो गया रेजानी पानी। धरातल से नीचे उतरा लेकिन पाताल में न मिल पाया पानी रेजानी। यानी कि धरातल से नीचे तो उतरा लेकिन पाताल में नहीं मिल पाया पानी को क्या कहा जाता है? रेजानी पानी कहा जाता है।
वर्षा की मात्रा नापने में भी इंच या सेंटीमीटर नहीं बल्कि रेजा शब्द का उपयोग किया जाता है। यानी कि वर्षा के मात्रा को मापने के लिए, नापने के लिए कितना पानी हुआ है, इंच सेंटीमीटर नहीं मा-, मापा जाता, बल्कि किस शब्द का प्रयोग किया जाता है, रेजा शब्द का प्रयोग किया जाता, उपयोग किया जाता है। यानी कितना पानी बरसा है तो उसके लिए इंच सेंटीमीटर का प्रयोग नहीं किया जाता, किसका किया जाता है, रेजा शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसे रेजानी पानी कहा जाता है। और रेजा का माप धरातल पर हुई वर्षा को नहीं, धरातल में समाई वर्षा को नापता है। यानी कि रेजा का माप जो होता है धरातल पर हुई वर्षा को नहीं नापता, धरातल में समाई वर्षा को नापता। यानी कि धरातल के ऊपर जितना पानी उसको नहीं नापता, कि धरातल के नीचे कितना पानी रसा है, कितना पानी गया है, उसको नापने के लिए रेजा शब्द का प्रयोग किया जाता है। मरुभूमि में पानी इतना गिरे कि पांच अंगुल भीतर समा जाए तो उस दिन की वर्षा को पांच अंगुल रेजो कहेंगे। यानी मरुभूमि में पानी इतना गिरे कि पांच उंगली भीतर समा जाए पानी, पांच अंगुल पानी भीतर समा जाए तो उसे पांच रेजा, पांच अंगुल रेजो कहा जाता है या रेजा कहा जाता है। रेजानी पानी खड़िया पट्टी के कारण पाताली पानी से अलग बना रहता है। यानी कि रेजानी पानी जो होता है खड़िया पट्टी के कारण पाताली पानी से क्या होता है, अलग बना। यानी कि मैंने बताया ना, कोई खोते हैं तो नीचे खड़िया पट्टी आ जाती है, उस, उस खड़िया पट्टी के ऊपर थोड़ा सा मिट्टी होती है, वह उसको किसमें, पाताल पानी से यानी कि खारा पानी से रोकती है। और पाताल पानी कहाँ से प्राप्त होता है, कुओं से प्राप्त होता है। कहाँ से प्राप्त होता है, कुओं से प्राप्त होता है। लेकिन जो रेजानी पानी होता है वह उसके बीच की परत है, किससे, पालर पानी और पाताल पानी के मध्य। जो पाताल पानी में जो कुआं होता है ना, उसमें जाने से खड़िया पट्टी का, खड़िया पट्टी होती है, उस पानी को रोक लेती है बीच में ही, यानी पाताल पानी से जुड़ नहीं पाता है। ऐसी पट्टी के अभाव में रेजानी पानी धीरे धीरे नीचे जाकर पाताली पानी में मिलकर अपना विशिष्ट रूप खो देता है। यानी कि ऐसी पट्टी के अभाव में, जहां ऐसी पट्टी नहीं है, खड़िया पट्टी नहीं है, जो रेजानी पानी होता है, जो जल का पानी धरातल में जो समाता है, वह धीरे धीरे जाकर पाताली पानी में मिलकर अपना विशिष्ट रूप खो देता है। यानी मीठा पानी होता है, फिर उसके बाद रेजानी पानी जो पाताल पानी में चला जाता है तो वह धीरे धीरे अपना क्या कर देता है, रूप खो देता है। यदि किसी जगह भूजल पाताल पानी खारा है तो रेजानी पानी भी उसमें मिलकर खारा हो जाता है। यानी कि किसी भी भूजल पर, यानी किसी कुएं में पाताल पानी खारा होता है तो रेजानो, रेजाना, रेजानी पानी जो होता है वह भी रेजानी पानी, रेजानी पानी जो होता है वह भी उसे मिलकर क्या हो जाता है, खारा हो जाता है। एक बात बताइए, पूरा समुद्र है खारा पानी का, उसमें मान लो पाँच सात लीटर या पाँच सात सौ लीटर पानी चला जाए तो वह भी खारा तो होगा, सीधी सी बात है। इस विशिष्ट रेजानी पानी को समेट सकने वाली कुई बनाना सचमुच एक विशिष्ट कला है। यानी कि इस रेजानी पानी को बचाने के लिए क्या बनाया जाता है, कुई बनाया जाता है। चार पांच हाथ के व्यास की कुई को तीस से साठ पैंसठ हाथ की गहराई तक उतारने वाले चेजारो कुशलता और सावधानी की पूरी ऊंचाई नापते हैं। यानी कि चार पांच हाथ की व्यास या चार पांच तो हाथ तो क्या हो गया, चौड़ाई हो गया, और 30 से 60 पैंसठ हाथ उसकी क्या होगी, गहराई हो गई। ऐसे ऐसे खोदा। अब इसमें जो खोदेगा, अब वो चेलपांजी जो चेजार होता है वो तो सावधानी अपनी रखेगा ही। और बता चुका हूँ कि अपने सर को बचाने के लिए कांस्य पीतल का टोप पहनते हैं। चेजो यानी चिनाई का श्रेष्ठ श्रेष्ठतम काम कोई का प्राण है। इसमें थोड़ी सी भी चूक चेजारों के प्राण ले, बात तो सही है, थोड़ी सी भी चूक हो गई, मान लो मिट्टी धस गई तो चेजारों की व्यक्तियों की जान चली जाती है। कोई पर सजगता का पैरा देख लो, कोई पर सजगता का पैरा इस प्रकार से बनाया जाता है। हर दिन थोड़ी थोड़ी खुई खोदाई, हर दिन थोड़ी थोड़ी खोदाई होती है, यानी कि एक साथ नहीं खोदा जाता, हर दिन उसे थोड़ी थोड़ी खोदा जाता है। डोल से मलबा निकाला जाता है, डोल या बाल्टी, एक शब्द और आया था ना, बाल्टी से मलबा निकाला जाता है और फिर आगे की खुदाई रोककर अब तक हो चुके काम की चिनाई की जाती है ताकि मिट्टी भसके या धसे नहीं। कहने का तात्पर्य क्या है, जितनी जैसे रोजाना जो खोदी जाती है दूसरे दिन आकर के उसकी चिनाई करते हैं पक्के पत्थरों जिससे मिट्टी धसे नहीं, अंदर धस जाएगी तो इंसान मर जाएगा। जो चेजार होता है, चेलपांजी, वो नीचे जो काम कर रहे हैं व्यक्ति वो मर जाएंगे। 20-25 हाथ की गहराई तक जाते जाते गर्मी बढ़ती जाती है और हवा भी कम होने लगती है। यानी 20-25 हाथ, यानी कितना खोजा, 30 से 65 हाथ खोजा जाता खोदा जाता है और 20 से 25 हाथ जैसे ही नीचे खुदाई कर लेंगे तो गर्मी बढ़ती चली जाएगी और हवा भी वहाँ नहीं लगेगी, श्वास भी घुटने जैसा लगता है। तब ऊपर से मुट्ठी भर भर कर रेत नीचे तेजी से फेंकी जाती है। मरुभूमि जो हवा रेत के विशाल टोलों तक को यहाँ से वहाँ उड़ा देती है, वही हवा यहाँ कुएं की गहराई में एक मुट्ठी रेत से उड़ने लगती है और पसीने में नहा रहे चेलवांजो यानी चेलवांजो या चेलवांजी को राहत दे जाती है। यानी ऊपर ऊपर से क्या फेंकी जाती है, देखना एक बार वापस देखना। तब ऊपर से मुट्ठी भर भर रेत नीचे तेजी से फेंकी जाती है, यानी कि उस फेंकी जाएगी तो उसमें क्या होती है, हवा होती है, ऑक्सीजन होता है, तो उससे ऑक्सीजन उससे मिलता रहता है लोगों को, चेलवांजी को। कुछ जगहों पर कोई बनाने का यह कठिन काम और भी कठिन हो जाता है। किसी किसी जगह ईंट को चिनाई से मिट्टी को रोकना संभव नहीं हो पाता और किसी किसी जगह ऐसी मिट्टी होती है कि ईंट से चिनाई से, ईंट की चिनाई से मिट्टी को रोकना क्या है, असंभव हो जाता है। तब कुई को रस्से से बांधा जाता है और तब कुई को किससे बांधा जाता है, रस्से। रस्सा और रस्सी, रस्सा मोटा होता है, रस्सी पतली होती है। पहले दिन कुई खोदने के साथ साथ खींप नाम की घास का एक ढेर जमा कर लिया जाता है। यानी पहले दिन कुई खोदने के साथ साथ खींप, खींप क्या होती है, एक घास होती है और घास के जो रेशे होते हैं ना, उस रेशे से, उन, उन रेशों से क्या बनाई जाती है, रस्सी बनाई जाती है। ठीक है, तो घास ढेर, घा, घास का क्या कर लिया, ढेर जमा कर लिया जाता है।
चेजारो खुदाई शुरू करते हैं और बाकी लोग खींप की घास से कोई तीन अंगुल मोटा रस्सा बांटने बटने लगते हैं। यानी कि और देखो चेजारो शुरू कर देते हैं खुदाई करना और कुछ लोग तीन उंगुल मोटा, तीन उंगुल मोटा रस्सा बांधना शुरू कर देते हैं उस खींप की घास से। पहले दिन काम पूरा होते होते कोई कोई दस हाथ गहरी हो जाती है। यानी कि पहले दिन आ, आ, काम करते हैं तो कोई लगभग कितने हाथ खो जाते हैं तेजारो, यानी कम से कम दस हाथ खो जाते हैं लगभग लगभग। इसके तल पर दीवार के साथ सटा कर रस्से का पहला गोल बिछाया जाता है और फिर उसके ऊपर दूसरा, तीसरा, चौथा इस तरह ऊपर आते जाते हैं। यानी कि दस हाथ हो गया, उसके ऊपर पहला रस्से का पहला गोला बिछाया जाता है, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा ऐसा गोला चढ़ाया सटाया जाता है, वह ऊपर इस प्रकार आते जाते हैं। खींप घास से बना खुरदरा मोटा रस्सा हर घर पर अपना वजन डालता है और बटी हुई लड़ियों का लड़ियों एक दूसरे से फंसकर मजबूती से एक के ऊपर एक बैठती जाती है। कहने का तात्पर्य है खींप घास से बना खुरदरा मोटा जो रस्सा था हर घर पर अपना वजन डालता है, यानी कि अब मेहनत तो करनी पड़ेगी। और बटी हुई जो रस्सी है लड़ियों की एक दूसरे से फंसकर मजबूती से एक के ऊपर एक बैठती हुई चली जाती है। रस्से का आखिरी छोर ऊपर रहता है और रस्से का आखिरी छोर कहाँ रहता है? ऊपर रहता है। अगले दिन फिर कुछ हाथ मिट्टी खोदी जाती है और रस्से को पहले दिन जमाई गई कुंडली दूसरे दिन खोदी गई जगह में सरका दी जाती है। यानी जो कुंडली जो रस्सा बिछाया जाता है नीचे ऐसे, तो उसको जैसे कि दूसरे दिन जो जितना दस से पंद्रह हाथ जितना खोदा जाएगा उसको नीचे तक फिर बिछा दी जाती है। यानी एक बार वापस उसको नीचे ऊपर से हटाकर नीचे सरका दी जाती है, तो ऐसे वो ऊपर बांटते जाएंगे नीचे सरकाते जाएंगे ऐसे ऐसे ऐसे, तो मजबूत होता भी रहेगा। तो अगले दिन फिर कुछ हाथ मिट्टी खोदी जाएगी, फिर रस्से को पहले दिन जमाई गई कुंडली दूसरे दिन खोदी गई जगह में सरका दी जाती है धीरे से, जिससे मिट्टी धसे नहीं। ऊपर छूटी दीवार में अब नया रस्सा बांधा जाता है और ऊपर जो दीवार छूट गई उसमें नया रस्सा बांध दिया जाता है धीरे धीरे। रस्से को कुंडली को टिकाए रखने के लिए बीच बीच में कहीं कहीं चिनाई भी करते जाते हैं और कहीं कहीं बीच बीच में जैसे कि रस्से को कुंडली को टिकाए रखने के लिए भी कुछ जगह चाहिए ना, तो उसके लिए चिनाई भी करते हुए चले जाते हैं जगह जगह पर। लगभग पाँच हाथ, लगभग पाँच हाथ के व्यास की कुई में रस्से की एक कुंडली का सिर्फ एक घेरा बनाने के लिए लगभग पंद्रह हाथ लंबा रस्सा चाहिए। यानी कि एक घेरा बनाने के लिए कुई में लगभग पंद्रह हाथ का, यानी कि पंद्रह और साढ़े सात, साढ़े बाईस फुट का रस्सा बनाया जाता है। यानी एक बार वापस देखिए, लगभग पांच हाथ के व्यास की कुई, यानी चौड़ाई कितनी है, पांच हाथ, तो रस्से की एक कुंडली का सिर्फ एक घेरा बनाने के लिए, रस्से की जो एक कुंडली बनाई जाती है ना, एक दिन जो खोदे उस पर जो कुंडली रखें भी किया अपन, तो उस पर लगभग पंद्रह हाथ का रस्सा चाहिए बनाने के लिए। यानी पंद्रह हाथ का रस्सा तो चाहिए ही चाहिए एक दिन की जो कुंडली बिछाई जाती है पहले दिन के लिए, ऐसे ही दूसरे दिन के लिए, ऐसे तीसरे दिन के लिए, ऐसे चौथे दिन के लिए। एक हाथ की गहराई में रस्से के आठ दस लपेटे खप जाते हैं, यानी और एक हाथ की गहराई में रस्से के आठ दस लपेटे क्या हो जाते हैं, खप जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। खपना यानी कि कहते हैं ना कि पांच रोटी खप गई, यानी पांच रोटी खा गया ऐसे। और इतने में ही रस्से की कुल लंबाई डेढ़ सौ हाथ हो जाती है। देखो यानी कि एक हाथ की गहराई में रस्से के आठ से दस लपेटे खप जाते हैं और इतने में ही रस्से की कुल लंबाई डेढ़ सौ हाथ हो जाती है। यानी कितने में, आठ दस लपेटे में ही डेढ़ दो सौ लंबाई यानी कि डेढ़ सौ हाथ हो जाती है। यदि तीस हाथ गहरी कुई की मिट्टी को थामने के लिए रस्सा बांधना पड़े तो रस्से की लंबाई चार हजार हाथ के आसपास बैठती है। यानी तीस हाथ, यानी कि देखो एक हाथ में आठ दस लपेटे, तो एक हाथ में जब डेढ़ सौ हाथ हो गए तो तीस हाथ में कितने हो गए, चार हजार हो गए डेढ़ सौ को, यानी कि हम कहें डेढ़ सौ में आठ से दस लपेटे होते हैं तो ये एक हाथ की में इतना रस्सा लपेटा जाता है, तो तीस हाथ में तो कितना हो गया, देख लीजिए, तीन और एक चार, सही किया है नहीं किया, पंद्रह तीन पैंतालीस हो गए ना, यानी पैंतालीस हो गए, यानी देखो चार हजार हाथ के आसपास बैठती है। यानी कि एक हाथ में जब आठ से दस लपेटे खपते हैं तो डेढ़ सौ हाथ की लंबाई बन जाती है रस्से की, तो तीस हाथ गहराई कोई खोदेंगे तो सीधी सी बात है तीस को पंद्रह से गुना, वो डेढ़ सौ को पंद्रह से गुना, सो डेढ़ सौ को तीस से गुना कर देंगे। नए लोगों को तो समझ में भी नहीं आएगा कि यहाँ कोई खुद रही है कि रस्सा बन रहा है, और नए लोगों को समझ में नहीं आएगा। आप लोगों को थोड़ा अजीब लग रहा होगा, ये राजस्थान के नहीं हो तो आप। तो कहीं कहीं न तो ज़्यादा पत्थर मिलता है न खींप, यानी खींप यानी जगह, सॉरी घास, खींप एक प्रकार घास होती है। लेकिन रेजानी पानी है तो वहाँ भी कुइया जरूर बनती है, और जहाँ रेजानी पानी होता है वहाँ कुइया अवश्य बनेगी। ऐसी जगहों पर भीतर की चिनाई लकड़ी के लंबे लट्ठों से की जाती है, यानी ऐसी जगहों पर भीतर की चिनाई होती है लकड़ी के लंबे लट्ठों से, लट्ठे होते हैं बड़े बड़े, उससे की जाती है। लट्ठे अरनी, बन या कैर, बावल, कुब्बट के पेड़ों के डगालों से बनाया जाता है। डगाल होता है पेड़ का तना, या मोटी मोटी जो डालियाँ होती है ना, टहनियाँ जिसे कहा जाता है, उन्हें कहा जाता है टहनियाँ या तनों को, पेड़ों के तनों को। तो ध्यान रखना उन लट्ठों को क्या कहा जाता है, क्या तो अरनी के लट्ठे या बण या कैर के लट्ठे या बावल के लट्ठे या कुब्बट के पेड़ों के डगालों से बनाए जाते हैं लंबे लंबे लट्ठे या लकड़े। इस काम के लिए सबसे उम्दा लकड़ी अरनी की होती है, और इसमें सबसे अच्छी लकड़ी कौन सी होती है, अरनी की होती है।
पर उम्दा या मध्यम दर्जे की लकड़ी न मिल पाए तो आक, आक तक से भी काम लिया जाता है। यानी कि आक एक पेड़ एक होता है लकड़े का, यानी एक पेड़ ही होता है, पौधा होता है जिसका तना काम में लिया जा सकता है। देखो क्या तो अरनी सबसे मजबूत लकड़ी, या बन कैर बावल या कुंबट का लकड़ा होता है, लट्ठा होता है, या ये न मिल पाए तो आक मध्यम प्रकार का जो लकड़ा बताया गया। उम्दा तो अरनी है। नए लोगों को तो समझ में भी नहीं आए कि यहाँ कोई बन रही, खुई कुदरी है कि ये रस्सा बनाया जा रहा है ना ऐसे, तो इस प्रकार से पता भी नहीं चलता उनको, ये घास पड़ी हुई है, इससे रस्सा बट करके आ रहा है ना, ये रस्सा आ रहा है। तो लट्टे लट्ठे नीचे से ऊपर की ओर एक दूसरे में फंसाकर सीधे खड़े किए जाते हैं, फिर इन्हें खींप की रस्सी से बांधा जाता है। कहीं कहीं चग को रस्सी भी काम में लेते हैं, कभी कभी चग को रस्सी भी काम में लाते हैं। यह बंधाई भी कुंडली का आकार लेती है, इसलिए इसे सांपनी भी कहा जाता है। यानी यह जो कुंडली बनाई जाती है ना रस्सी की, यह कभी कभी कुंडली का आकार प्राप्त कर लेती है, तो कभी कभी इसे क्या कह देते हैं हम, सांपनी भी कह देते हैं। सांप जैसे कुंडली बैठ करके, सांपनी होती है ना, कुंडली मार करके बैठी जाती है इस प्रकार से, तो ऐसे ही रस्सा बन जाता है, कुंडली मार कर बैठ जाता है, तो उसे कभी कभी क्या कह देते हैं, सांपनी भी कह देते हैं। नीचे खुदाई और चिनाई का काम कर रहे चेलवान जी को मिट्टी की खूब परख रहती है, और नीचे जो काम करते हैं, जब परख होगी तभी तो कार्य करेंगे व्यक्ति। खड़िया पत्थर को पट्टी आते ही सारा काम रुक जाता है, और खड़िया पत्थर की पट्टी आते ही सारा काम रुक जाता है, क्योंकि बस इतना ही, क्योंकि रेजानी पानी को रोकने के लिए खड़िया पड़ी पट्टी ठीक है, नीचे जो पाताली पानी होता है उससे उसमें जाकर पानी नहीं मिले, नहीं वरना वह भी खारा हो जाएगा, तो रेजानी पानी को रोकना है हमें लोगों को। एक क्षण नीचे धार लग जाती है, चेजारों ऊपर आ जाते हैं। कुई की सफलता यानी सजलता उत्सव का अवसर बन जाती है। यूँ तो पहले दिन से काम करने वालों का विशेष ध्यान रखना यहाँ की परंपरा रही है। यह काम पूरा होने पर तो विशेष भोज का आयोजन होता है। देख लो, यानी कि कंडे के निर्माण से लट्टे का प्रयोग, ठीक है। अब देखो, कोई खोदने वाले जैसे ही खड़िया पट्टी नीचे आ जाती है तो जब वो ऊपर आ जाते हैं तो एक विशेष प्रकार का आयोजन उत्सव मनाया जाता है। बताया ना, आँच आँच पर प्रथा एक आएगा बाद में, तो एक विशेष प्रकार का क्या होता है, उत्सव मान लेते हैं हम लोग, विशेष भोज भी रखा जाता है जी, कोई पूरी खुद जाती है सही। चेलवान जी को विदाई के समय तरह तरह की भेंट दी जाती है, और चेलवान जी जो कार्य करते हैं ना कोई खोदने, उनको अलग अलग तरह के उपहार सौंपे जाते हैं। चेजारों के साथ गांव का यह संबंध उसी दिन नहीं टूट जाता था, यानी कि चेजारों के साथ गांव का यह संबंध उसी दिन नहीं टूटता था, वो हमेशा के लिए चलता रहता था। यही तो था, यानी कि पुराने व्यक्तियों में एक ताज़ा हवा का, यानी पुराने व्यक्ति जब किसी से मिल लेते हैं ना, थोड़ा सा काम करवा लेते हैं, तो वो ज़िंदगी भर उसे भूलते नहीं हैं और याद करते ही रहते हैं। आज प्रथा से उन्हें वर्ष भर के तीज त्योहारों में विवाह जैसे मंगल अवसरों पर नेक भेंट दी जाती और फसल आने पर खलियान में उनके नाम से अनाज का एक अलग ढेर भी लगता। देखो, ये होती है भी सम्मानजनक, ऐसा सम्मान मिलना, खुशी होना। यानी एक बार कोई खो जाता है, अपनी ज़िंदगी को दाव पर लगाकर तो खोता है, तो फिर आज प्रथा से, आज पर, प्रथा से तीज त्योहारों के में भी उनको नेग भेंट, उस विवाह उत्सव होता है उन पर भी नेग भेंट दिया जाता है, उनको उपहार स्वरूप कुछ दिया जाता है। और यहाँ तक कि जब फसल कटती है उसमें उनका एक अलग से ढेर लगा दिया जाता है उनका, किनका, चेलवानजियों का। अब सिर्फ मजदूरी देकर भी काम करवाने की रिवाज आ गया, और अब तो वर्तमान में मजदूरी देकर भी काम करने का रिवाज आ जाता है। कुई के निर्माण में लट्ठे का प्रयोग कई जगहों पर चेजारों के बदले सामान्य गृहस्थ भी इस विशिष्ट कला में कुशल बन जाते हैं। यानी कुछ व्यक्तियों जैसे कहते हैं ना कि जब काम ही कुछ नहीं होगा तो अपनी रुचि के अनुसार कुछ कार्य सीखना पड़ जाता तो रुचि हो जाती है उस कार्य में। जैसलमेर के अनेक गाँव में पालीवाल ब्राह्मणों और मेघवालों अब अनुसूचित जाति के अंतर्गत के हाथों से दो सौ, सौ दो सौ, सौ दो सौ बरस पहले, सौ दो सौ बरस पहले, सौ या दो सौ वर्ष पहले बनी पार या कुइया, कुइया को क्या कहा जाता है, पार, आज भी बिना थके पानी जुटा रही है। यानी कि जैसलमेर के अनेक गांव जैसे पालीवाल ब्राह्मण, मेघवाल, मेघवाल अब अनुसूचित जाति के अंतर्गत आते हैं, तो मेघवाल के हाथों से सौ दो सौ बरस पहले बनी पार कुइया आज भी बिना थके पानी जुटा रही है। यानी कहने का तात्पर्य क्या है कि सौ दो सौ वर्ष पहले जो कुइया बनाई गई थी जैसलमेर के इन गांवों में, आज भी वो पानी को रोकने में सक्षम है। कुई का मुँह छोटा रखने के तीन बड़े कारण हैं, और कुई का मुँह छोटा रखने के तीन बड़े कारण क्या क्या है? रेत में जमा पानी, रेत में जमा नमी से पानी की बूंदें बहुत धीरे धीरे रिसती हैं। यानी रेत में जमा पानी, रेत में जमा नमी से पानी की बूंदें धीरे धीरे रिसती हैं। दिन भर में एक कुई में मुश्किल से इतना ही पानी जमा कर पाती है कि उससे दो तीन घड़े भर सकें। यानी कि पूरे दिन में इतना जब पानी जमा हो पाता है जिससे कि दो तीन घड़े पानी भर सके। कुई के तल पर पानी की मात्रा इतनी कम होती है कि यदि कुई का व्यास बड़ा हो तो कम मात्रा का पानी ज़्यादा फैल जाएगा और तब उसे ऊपर निकालना संभव भी नहीं। और कुई का यदि व्यास है, यदि चौड़ा कर देंगे तो इतना ही पानी ज़्यादा दो तीन गढ़ाई गढ़ाई भरता है तो पानी पात उस कुई के तल पर फैल जाएगा, जो उस पानी को फिर कैसे निकाला जाएगा, निकाला भी नहीं जा सकता। छोटे व्यास की कुई में धीरे धीरे रिस कर आ रहा पानी दो चार हाथ की ऊंचाई ले लेता है। और छोटे व्यास की कुई होती है उसमें पानी जितना भी जाएगा तो ऊंचाई ले लेगा, तो बाल्टी से आराम से पानी निकाल लेंगे। कई जगहों पर कुई से पानी निकालते समय छोटी बाल्टी के बदले छोटी चड़स का उपयोग भी इसी कारण से किया जाता है। यानी छोटी बाल्टी की जगह छोटी चड़स का प्रयोग कर सकते हैं। धातु की बाल्टी पानी में आसानी से डूबती नहीं और धातु की बाल्टी जो होती है वह आसानी से पानी में डूबती नहीं है। तो एक थैला होता है चमड़े का, उसे चरस उससे पानी निकाल लेते हैं।
पर मोटे कपड़े या चमड़े की चड़स के मुँह पर लोहे का वजनी कड़ा बंधा होता है। और जो थैला होता है ना चमड़े का, उस पर एक कड़ा बाँध दिया है जिसे वो पानी में जैसे गिरेगा तो पानी की वजह से वह चड़स का जो थैला है वह पानी से भर जाएगा। चड़स पानी से टकराता है, ऊपर का वजनी भाग नीचे के भाग पर गिरता है और इसी तरह कम मात्रा में, कम मात्रा के पानी में भी ठीक से डूब जाता है। यानी कि चमड़े का जो थैला होता है उसमें ऊपर का एक कड़ा होता है वजनी लोहे का, जैसे वो टिकेगा तो पानी के अंदर चला जाएगा, इतना वजन इतना तो सहन कर ही सकता है पानी, इतना हल्का तो होता ही है, तो वह पानी भर जाता है, थोड़ा कम पानी होता है तो भी। भर जाने के बाद ऊपर उठते ही चड़स अपना पूरा आकार धारण कर लेता है और जैसे ही पानी भर जाता है वो थैला होता है, चिपका होता है, तो पानी ले लेता है पूरा आकार, और जैसे गुब्बारे में हवा भरते हैं ना, ऐसे आकार को ले लेता है। पिछले दौर में ऐसे कुछ गांवों के आसपास से सड़कें निकली और ट्रक दौड़े। नहीं, पिछले दौरे में ऐसे कुछ गांवों के आसपास से सड़कें निकली हैं और ट्रक दौड़े हैं। ट्रकों की फटी ट्यूब से भी छोटी चरसी बनाई जाती है और ट्रकों के फटी जो टायर फट जाते हैं, ट्यूब बढ़ जा, फट जाती है तो उससे भी छोटी छोटी चरसें बनने लगी हैं। कुई के व्यास का संबंध इन क्षेत्रों में पड़ने वाली तेज गर्मी से भी व्यास बड़ा हो तो कुई के भीतर पानी ज़्यादा फैल जाएगा। बड़ा व्यास पानी को भाप बनकर उड़ने से रोक नहीं पाएगा। कुई को उसके पानी को साफ रखने के लिए उसे ढककर रखना जरूरी है। छोटे मुँह को ढकना सरल होता है। हर एक कुई पर लकड़ी के बने ढक्कन ढके मिलेंगे और हर एक कोई छोटा इसलिए बनाया जाता है कि उसे आसानी से ढका जा सके। कहीं कहीं खस की टट्टी की तरह घास फूस या छोटी छोटी टहनियों से बने ढक्कनों का भी उपयोग किया जाता है। यानी छोटे छोटे घास की जो टट्टियाँ होती हैं, जो टाटी बनाई जाती है, खस की एक घास होती है, उसकी छोटी छोटी टाटियाँ मतलब होता है, उसके ऊपर एक इस प्रकार से एक चद्दर सा बना दिया जाता है, उससे भी ढक दिया जाता है कुइयों को। जहाँ नई सड़कें निकली हैं और इस तरह नए और अपरिचित लोगों की आवक जावक भी बढ़ गई है, वहाँ अमृत जैसे इस मीठे पानी की सुरक्षा भी करनी पड़ती है। यानी कि अब कहते हैं नई सड़कें जहाँ निकलती हैं तो नए और अपरिचित लोगों की आवक जावक भी बढ़ गई है, जिससे कि जहाँ ये अमृत जैसा मीठा पानी इसकी सुरक्षा भी उनसे करनी पड़ती है। नए इलाकों में कई कुइयों के ढक्कनों पर छोटे-छोटे ताला, ताले भी लगे रहे। यानी कहने का तात्पर्य क्या है कि कई इलाकों में तो उन छोटे-छोटे कुइयों पर ताले भी लगे हुए थे उस पानी, मीठे पानी को बचाने के लिए। ताले कुई के ऊपर पानी खींचने के लिए लगी घिरनी चक्री पर भी लगाए जाते हैं। यानी कि ताले कुई के ऊपर पानी खींचनी जो घिरनी या चक्री लगाई जाती है ना, उसके ऊपर भी ताले लगे हुए होते हैं। देखना गांव में जाकर, जैसलमेर बाड़मेर शहर में जाके देखना, वहाँ पे ताले भी लगे हुए हैं, कोई पानी चुरा ना ले, क्योंकि सब अपना अपना जुगाड़ कैसे तैसे करते रहते हैं, कोई एक दूसरे के लिए नहीं जीता। आजकल ज़माना भी ऐसा हो गया है।
कुई गहरी बने तो पानी खींचने की सुविधा के लिए उसके ऊपर घिरनी या चक्री भी लगाई जाती है। यह गरेड़ी, चरखी या फरेड़ी भी कहलाती है। यानी कि जो चक्री होती है उसे गरेड़ी भी कहते हैं, चरखी भी कहते हैं, फरेड़ी भी कहते हैं और घिरनी और चक्री तो कहते ही हैं। गरेड़ी, चरखी, फरेड़ी या घिरनी या चक्री, घिरनी, चक्री, गरेड़ी, चरखी और फरेड़ी, ये नाम ध्यान रखना है। पूछा जाएगा घिरनी या चक्री को किस नाम से जाना जाता है, तो गरेड़ी के नाम से भी, फरेड़ी के नाम से भी या चरखी के नाम से भी। फरेड़ी लोहे की दो भुजाओं पर लगती है, यानी फरेड़ी जो होती है लोहे की दो भुजाओं पर भी लगती है, लेकिन प्राय यह गुलेल के आकार की एक मजबूत तने की तने को काटकर उसमें आर पार छेद बनाकर लगाई जाती है। इसे ओड़ाक कहा जाता है। ओड़ाक और चरखी के बिना इतनी गहरी और संकरी कुई से पानी निकालना बहुत कठिन काम बन जाता है। कहने का तात्पर्य क्या है, लेकिन प्राय यह गुलेल के आकार की एक मजबूत तने के तने को काटकर उसे आर पार छेद बनाकर लगाई जाती है और इसे ओड़ाक कहते हैं। ओड़ाक और चरखी के बिना इतनी गहराई सकड़ी कुई से पानी निकालना बहुत कठिन काम बन जाता है। ओड़ाक और चरखी चरसी को यहाँ वहाँ बिना टकराए सीधे ऊपर तक लाती है, पानी बीच में छलक कर गिरता नहीं। यानी ओड़ाक और चरखी चरसी को यहाँ वहाँ बिना टकराए पानी को सीधे ऊपर ले आती है। वजन खींचने में तो इससे सुविधा रहती है, वजन खींचने में तो चरखी होगी तो थोड़ा रस्सा होगा, उसके ऊपर रस्सी होगी ना तो खींचने में अच्छा भी महसूस होता है और सरलता भी होती है। खड़िया पत्थर की पट्टी पर एक बड़े भाग से गुजरती है, इसलिए उस पर पूरे हिस्से में एक के बाद एक कुई बनती जाती है। ऐसे क्षेत्र में एक बड़े साफ सुथरा साफ सुथरा मैदान में 30-40 कुइयाँ भी मिल जाती है और ऐसे ही एक क्षेत्र में बड़े साफ सुथरा मैदान में 30-40 कुइयाँ मिल जाएंगी एक जगह के आसपास में ही, ठीक है। हर घर की एक कुई, परिवार बड़ा हो तो एक से अधिक भी। निजी और सार्वजनिक संपत्ति का विभाजन करने वाली मोटी रेखा कुई के मामले में बड़े विचित्र ढंग से मिट जाती है। हर एक की अपनी अपनी कुई है, उसे बनाने और उससे से पानी लेने का हक उसका अपना हक होता है। लेकिन कुई जिस क्षेत्र में बनती है वह गांव समाज की सार्वजनिक जमीन है। उस जगह बरसने वाला पानी भी बाद में वर्ष भर नमी की तरह सुरक्षित रहेगा और इसी नमी से साल भर कुइयों में पानी भरेगा। नमी की मात्रा तो वहाँ हो चुकी, वर्षा से तय हो गई है। अब उस क्षेत्र में बनने वाली हर नई कुई का अर्थ है पहले से तय नमी का बंटवारा, यानी क्योंकि पानी सभी को चाहिए, इसलिए निजी होते हुए भी सार्वजनिक क्षेत्र में बनी कुइयों का ग्राम समाज का का अंकुश लगा रहता है। यानी कि इसलिए निजी होते हुए भी सार्वजनिक क्षेत्र में बनी कुइयों का ग्राम समाज का अंकुश लगा रहता है कि ये पानी अब बटेगा। बहुत जरूरत पड़ने पर ही समाज नई कुई के लिए अलग के लिए अपनी स्वीकृति देता है। हर दिन सोने का एक अंडा देने वाली मुर्गी की चिर परिचित कहानी तो जमीन पर उतरती है कोई, यानी कि आपने सुना होगा एक अंडे, सोने का अंडा मुर्गी देने वाली कहानी, जो हर रोज एक सोने का अंडा देती थी। अब उसने सोचा नालायक ने कि इसको पेट को काट कर क्यों सारे अंडे एक दिन निकाल लिया जाए, तो लालच बुरी बला होती है ना, ऐसे ही। इससे दिन भर में बस दो तीन गड़ा मीठा पानी निकाला जा सकता है। इसलिए प्राय पूरा गांव गोधूली बेला में कुइयों पर जाता है, आता है, तब मेला सा लग जाता है और पूरा गांव प्राय गोधूली बेला क्या होता है, शाम का समय, तो ऐसा लगता है कि मेला इकट्ठा हो रहा है, मेला लग रहा है। गांव से सटे मैदान में तीस चालीस कुइयों पर एक साथ घूमती घिरनियों, यानी घिरनी पानी भरने वाली महिलाएं, सवर गोचर से लौट रहे पशुओं की गठियों, घंटियों और रबाने की आवाज़ में समा जाता है। और जैसे ही ये महिलाएं फिर तीस चालीस कुएं के पास हाथ में घूमती घिरनियाँ होती हैं, तो ये रहे जो पशुओं को चरा कर लाती हैं उनकी घंटियों और रबाने की, रबाने यानी भैंस पशु होते हैं रेंकते नहीं है, उसे रबाना कहते हैं, उसकी आवाज़ में समा जाता है। दो तीन गड़े भर जाने पर डोल और रस्सियों से समेट ली जाती है ना। जब दो तीन गड़े भर जाते हैं तो अपने अपने रस्से और डोल जो बाल्टी पानी से खींचा जाता है उनको समेट लिया जाता है। कुइयों के ढक्कन वापस बंद हो जाते हैं, फिर ढक्कन वापस बंद हो जाते हैं। रात भर और अगले दिन भर कुइयाँ आराम करती हैं। रेत के नीचे सब जगह खड़िया को पट्टी नहीं है, इन रेत के नीचे सब जगह खड़िया पट्टी नहीं है, इसलिए कोई भी पूरे राजस्थान में नहीं मिलेगी। इसलिए खड़िया पट्टी जगह जगह नहीं है, इसलिए राजस्थान में सब जगह कुइयाँ भी प्राप्त नहीं होंगी। चूरू, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, देखो चूरू में मिलेंगी, बीकानेर मिलेगी, जैसलमेर मिलेगी, बाड़मेर में, कई क्षेत्रों में यह पट्टी चलती है और इसी कारण वहाँ गांव-गांव में कुइयाँ ही कुइयाँ हैं। यानी कि चूरू, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर इन क्षेत्रों में खड़िया पट्टी है, इसलिए यहाँ बहुत सारी कुइयाँ ही कुइयाँ प्राप्त होंगी आपको। जैसलमेर जिले के एक गांव खरेड़ो की ढाणी है में तो 120 कुइयाँ थी, यानी कि लेखक कह रहा है अनुपम मिश्र जी, जैसलमेर एक जिल एक गांव था जिसका नाम था खरेड़ो की ढाणी, जिसमें 120 कुइयाँ थी। लोग इस क्षेत्र को छः बीसी या छः गुना बीस के नाम से भी जानते थे, कहीं कहीं इन्हें पार भी कहते हैं। यानी कि लोग इस क्षेत्र को, किस क्षेत्र को, खरेड़ों की ढाणी को जिसमें 120 कुइयाँ थी, उसे छः बीसी या छः गुना बीस, यानी कि 20 को 6 से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, 120 ही होगा। तो छः गुना बीसी के नाम से भी जानते थे, कहीं कहीं इसको पार के नाम से भी जानते थे। जैसलमेर तथा बाड़मेर के कई गांव पार के कारण ही आबाद हैं और इसलिए उन गांवों के नाम भी पार पर ही हैं। यानी कि अब कई गांव पार के कारण आबाद हैं, यानी इन पार के कारण आबाद हैं, तो उन्हें उनका उन गांवों का नाम पार ही पड़ गया। जैसे जानर जानरे आलोपार, सिरगु आलोपार, कहाँ कहाँ? जैसलमेर और बाड़मेर, यानी जानरे आलोपार और सिरगु आलोपार। कहने का तात्पर्य क्या है, जो 120 कुइयाँ थी उन्हें छः गुना बीस नाम जानते, कहीं कहीं इनको क्या कहा जाता, पार कहा जाता। पारों के नाम से जैसलमेर बाड़मेर कई गांवों का नाम भी पड़ गया पड़ गया। अलग अलग जगहों पर खड़िया पट्टी के भी अलग अलग नाम हैं। कहीं यह चारोली खड़िया पट्टी, कहीं कहीं क्या कहा जाता है चारोली, तो कहीं दादड़ो, कहीं दरदड़ो, कहीं बिट बिटरो बलियों के नाम से, बिटरो बलियों के नाम से भी जाना जाता है। कहने का तात्पर्य क्या है कि ऐसा नहीं है कि कहीं कुइया का ही नाम पार पूरा अलग अलग है, नहीं, यहाँ खड़िया पट्टी को भी अलग अलग नाम जानते हैं। कहीं पर चारोली कहते हैं, कहीं पर दादड़ो कहते हैं, कहीं पर दरदड़ो कहते हैं, कहीं पर बिटरो बलियों के नाम से भी जाना जाती है। तो कहीं इस पट्टी का नाम केवल खड़ी भी है और कहीं कहीं इस खड़िया पट्टी को खड़ी भी कहा जाता है। और इसी खड़ी के बल पर खारे पानी के बीच मीठा पानी देती खड़ी रहती है कुई। अब ये था आपका, यानी कि इसी खड़ी के बल पर खारे पानी के बीच मीठा पानी देती खड़ी रहती है कोई। कहने का तात्पर्य जैसे कोई खोद देंगे ना तो उसमें खड़िया पट्टी आएगी, खड़िया पट्टी क्या करती है, उसके ऊपर मिट्टी होती है। अब नीचे वाले पानी में, पाताल पानी में उस पानी, मीठे पानी को रोक देती है, क्योंकि एक, एक दिन में कोई में दो या तीन गड़ा, दो या तीन गड़ा पानी जमा होता है। और कहीं पर कुइयों पर ताला लगा दिया, चक्री पर आ, ताला लगा दिया जिससे कोई पानी उसे प्राप्त न करे, क्योंकि नई नई सड़क बन रही है, नए नए लोग आकर बस रहे हैं, तो आवागमन से वो चोरी ना करे कोई पानी का, इसलिए वहाँ पर ताला भी लगा दिया जाता है। तो ये था बच्चों आपका राजस्थान की रजत बूंदें से संबंधित पाठ था, मूल पाठ हम लोगों ने पढ़ा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।